Hi guys, this is Shyammaurya. Now I am going to start some phrasal verb. और मैं ये आपकी जो वीडियो होगी ये nd class है, ठीक, ठीक है। तो मैं थोड़ा सा पेन लेता हूँ। I think we should change colour ink, now take red. और ये जो है phrasal verb है, मैं इसमें क्लास एक फर्स्ट करा चुका हूँ, जिसमें इंपॉर्टेंट मैं जो भी phrasal verb थी ए से लेके सी तक के लेटर की वो मैं करा चुका हूँ। आज मैं हम डी से स्टार्ट करने वाले हैं, डी से स्टार्ट करने वाले हैं, ठीक है। और मैं आपको बता दूं कि अभी Allahabad highcourt की, किसकी, Allahabad highcourt की वैकेंसी आई हुई है, जिसमें आरओ और एआरओ की वैकेंसी आई है। मैं बता दूं आपको कि English में सबसे बड़ा जो रोल होता है वो English का होता है। किसका होता है? English का। अगर आपकी English बहुत अच्छी है, देखिए मान लीजिए सीजीएल है और सीएचएसएल, ये तो है ही, इसमें तो English का रहता है, ये वेटेज ट्वेंटी फाइव नंबर का इक्वल ही रहता है प्री में। तो सीजीएल के मेंस में थोड़ा सा English का ज़्यादा रहता है, दो ही पेपर होते हैं English का और मैं ये मैथ के। तो जैसे कि सीजीएल है वैसे ही आपको अगर आपकी जीएस थोड़ी सी मजबूत है, किसी की मैथमेटिक्स कमज़ोर होती है, जीएस मजबूत है और English मजबूत है, तो ये समझ लो कि बहुत तगड़ी वाली वैकेंसी है, बहुत मज़ा आ जाएगा। मतलब अड़तालीस सौ ग्रेड पे की जॉब है इसमें, ठीक है। मैं दिखा देता हूँ आपको। देखो मैं बता दूँ आपको, जिसका भी सपना है ना अड़तालीस सौ ग्रेड पे की नौकरी पाने का, vocabulary Allahabad high court vacancy R O A R O vacancy R O की, ए आर ओ की है थ्री फिफ्टी के आसपास है और आर ओ की है आई थिंक फोर्टी सिक्स या फिफ्टी के राउंड है। क्लियर। मेजर रोल जो है प्ले करता है इसमें सेक्शन, सिलेक्शन के लिए वो English का करता है। अगर आप English में बता दूं, अगर आपकी English अच्छी है प्लस आपकी जीएस अच्छी है तो बहुत अच्छा आप परफॉर्म कर पाओगे और सिलेक्शन डेफिनेटली होने वाला है। तो ये जो पीडीएफ है आपको, ठीक है, पीडीएफ बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, ई बुक है एक तरीके की, और इसमें मैंने वही क्वेश्चन लिए हैं जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट बार बार पूछे जाते हैं। तो लेट्स स्टार्ट, देखते हैं आज का फर्स्ट क्वेश्चन क्या है, ठीक है, देख लेते हैं भाई। डॉन ऑन, डॉन का मतलब भोर, सुबह होता है, ऑन तो ऑन होता है, ये प्रीपोजिशन है। कुछ समझ आया इसका मीनिंग? नहीं आया ना। जब समझ नहीं आया तो डॉन ऑन का मतलब होता है अंडरस्टैंड। क्या होता है? समझना। क्या होता है? समझना। क्लियर हो गया। देखो phrasal verb अगर आपने कर ली तो मैं बता रहा हूँ बहुत फ़ायदा होने वाला है हर जगह, मतलब आप कर पाओ। डील इन, डील इन का मतलब क्या होता है? To have business of something, मतलब किसी में आपका काम होना, ठीक है, बिजनेस करना या किसी चीज़ में आपका काम है, उससे संबंधित काम है, तो उसमें डील इन बोलते हैं। क्या बोलते हैं? Deal in. डील विद क्या होता है भाई? एक चीज़ बताओ, डील विद अगर मैं बता दूं, जब भी विद आ जाए प्रीपोजिशन, क्या आ जाए विद, तो मोस्टली, मोस्टली बोल रहा हूँ कि मोस्टली पर्सन से संबंधित होता है। डील विद भाई किसी के साथ काम करना है या किसी को हैंडल करना है तो क्या आएगा? डील विद आएगा। क्लियर हो गया। तो डील विद का मतलब क्या होता है? हैंडल करना हो गया। ऐसे हम नेक्स्ट देखते हैं, फोर्थ नंबर क्या है भाई, आ, ये देखिए डाई डाउन, डाई डाउन का क्या मतलब होता है? ग्रेजुअली मतलब धीरे धीरे, डिसअपियरिंग का मतलब गायब होना, यानी धीरे धीरे गायब हो जाना या कम हो जाना या डिसअपियर हो जाना, that is called die down. Die down clear हो गया, धीरे धीरे मर जाना, ऐसे भी याद कर सकते, डाई मतलब मरना, डाउन मतलब धीरे नीचे को, नीचे को मरना, यानी धीरे धीरे मरना, इस तरह से, ठीक है। अच्छा, डाई फॉर क्या होता है? डाई फॉर किसी के लिए मरना, तो जाहिर सी बात है बहुत ज़्यादा कोई आपकी ग्रेट विश होगी। क्लियर हो गया। तो ग्रेट विश क्या होगी? बहुत ज़्यादा विश होना, डाई फॉर किसी के लिए मर जाना। जैसे मैं जो सोल्जर्स होते हैं देश के लिए मर जाते हैं, कंट्री के लिए मर जाते हैं, ठीक है। ऐसे ही एक होता है आपका डाई आउट। डाई आउट का क्या मतलब होता है? ये बहुत इंपॉर्टेंट, कन्फ्यूजन रहता है इनमें, ध्यान रखना। अगर क्वेश्चन बनने वाला है तो उसमें ये डाई फॉर और डाई आउट ये दोनों ही देंगे। अब आपको चूज करना है इसमें कौन सा अप्रोप्रिएट है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। तो डाई आउट का मतलब गेट एक्सटिंक्ट, मतलब विलुप्त हो जाना। क्या हो जाना? विलुप्त होना, गायब ही हो जाना बिल्कुल, उसकी एक्सटिंक्ट भी बिल्कुल कुछ भी नहीं रहेगा मतलब। डिस्पोज ऑफ का क्या मतलब होता है? डिस्पोज ऑफ, जैसे हम डिस्पोजेबल बोलते हैं, डिस्पोजल बोतल है ये, डिस्पोजेबल ग्लास है, इसका मतलब क्या हुआ कि छुटकारा पाना, कि भाई हमने एक बार यूज़ किया फेंक दिया तो डिस्पोज कर दिया उसको। तो डिस्पोज ऑफ का मतलब होता है टू गेट रिड ऑफ। क्या होना? गेट रिड ऑफ या किसी चीज़ से छुटकारा पाना। बहुत बार पूछा था do away with, आपका the Hindu newspaper पढ़ते हो ना या पढ़ा करो, नहीं पढ़ते हो तो जब पढ़ते हैं तो उनकी English तो वैसे ही अच्छी हो जाएगी, ठीक है। Do away with का मतलब अबोलिश करना, किसी चीज़ को ख़त्म करना, ठीक है, क्लियर हो गया। नेक्स्ट देखते हैं ड्वेल ऑन, ड्वेल अपॉन, कुछ भी बोल दो, प्रीपोजिशन ऑन भी आ सकती है और अपॉन भी आ सकती है, कंफ्यूज नहीं होना। टू कीप थिंकिंग, मैं और आगे लिख देता हूँ, to keep thinking on same subject, मतलब एक ही बात पर बार बार सोचते रहना, that is called dwell on या ड्वेल अपॉन। तो कितने हो गए? नाइन हो गए। I think समझ आ गए होंगे एक एक, क्लियर। नेक्स्ट देख लेते हैं भाई, देखो इसमें जो दे रखा है ना ई वाला एंड अप, एक ही है, to to do something finally, कोई काम पूर्ण तरीके से फाइनल कर लेना, क्लियर हो गया। ई से तो मुझे एक ही मुझे लगा यार यही अप्रोप्रिएट है, ज़्यादा पूछा जाता है और तो कुछ है नहीं। फॉल बैक का क्या मतलब होता है? अच्छा, फॉल बैक का मतलब होता है पीछे हटना, रिट्रीट। क्या होता है? पीछे हटना, क्लियर हो गया। ये होता है fall back on. Fall back on बहुत बार पूछा गया है सीजीएल में, ध्यान रखना। To use as a last resort, मतलब कोई आखिरी आखिरी सहारा, आखिरी सहारा। क्लियर हो गया? अच्छा नेक्स्ट देख लेते हैं भाई कि नेक्स्ट फोर्थ नंबर क्या है। आ, ये देखिए फॉल फ्लैट। फॉल फ्लैट का क्या मतलब होता है? मतलब फॉल मतलब बेकार हो जाना, फ्लैट मतलब फ्लैट, टायर फ्लैट हो जाता है, बेकार ही तो हो जाता है। तो क्या होगा? Fail to produce any effect, मतलब जब कोई पर्सन जाता है और he does not, he does fall flat in front of him, या कोई पर्सन हो सकता है, ठीक है, तो इसके सामने फॉल फ्लैट हो गया तो वो अपना कोई भी इफेक्ट नहीं कर पाया। क्या नहीं कर पाया? कोई भी इफेक्ट नहीं डाल पाया, ना तो अच्छा इफेक्ट डाल पाया ना ही बुरा इफेक्ट डाल पाया, तो उसमें क्या बोलेंगे? फॉल फ्लैट। इंपॉर्टेंट है, कई बार आया हुआ, ध्यान रखना। फॉल फॉर, ठीक है, किसी के लिए मरना या गिरना, तो क्या होता है? फॉल इन लव विद, ये तो पता ही है, लेकिन ये नहीं पता होगा फॉल फॉर का ही मतलब होता है फॉल इन लव विद। हमेशा फॉल इन लव विद तो बोलोगे आप, लेकिन फॉल फॉर का भी नहीं बोलोगे, ठीक है। She fall for you, she fall for you, या यू फॉल फॉर हर, इस तरह से नहीं बोलोगे। जैसे फॉल इन, फॉल इन का मतलब होता है सिंक इनवर्ड, जैसे पानी वानी होता है, पानी में डूब जाना, क्या ना, डूबना, ठीक है, वो क्या होता है? सिंक इनवर्ड होता है, या इसको हम बोलेंगे सिंक इनवर्ड। सिंक जो वर्ड आता है वो हमेशा पानी में डूबने के लिए, किसी वस्तु में डूबने के लिए होता है, ठीक है। एक होता है फॉल इन विद, विद आ गया तो किसी पर्सन से संबंधित होगा। फॉल इन मतलब गिरना, यानी किसी से सहमत होना, टू एग्री विद। क्लियर हो गया। नेक्स्ट देख लेते हैं fall out with. Fall out, अच्छा फॉल आउट का मतलब होता है क्वारल करना। क्या होता है? किसी से क्वारल करना, झगड़ा करना, क्वारल विद। क्लियर हो गया, यानी झगड़ा करना, मैं लिख देता हूँ झगड़ा करना। नेक्स्ट देखते हैं फॉल थ्रू, ये भी कई बार पूछा गया है, बहुत बार पूछा गया, ध्यान रखना, टू फेल, यानी कि फॉल थ्रू मतलब फेल हो जाना, या किसी चीज़ में गिरना, किसी से गिरना, कैसे भी याद कर सकते हो। फॉल थ्रू का मतलब होता है फेल हो जाना। फिगर आउट बहुत बार पूछा गया, बहुत बार न्यूज़पेपर में आता है। फिगर आउट का मतलब होता है टू अंडरस्टैंड। क्या होता है? टू अंडरस्टैंड यानी समझना, ठीक है। तो ये 10 और 9 यानी 19 मैंने आपको phrasal verb करा दिए हैं, ठीक है। अब आपको ये phrasal verb करना क्या है, आपको एक नोट डाउन करनी है। क्या करनी है? नोट डाउन करनी है। अपनी नोटबुक हो सकती है, किसी भी चीज़ पे कर लेना नोट डाउन, ठीक है, ताकि आप इनका रिवीजन कर पाओ। अगर आपने रिवीजन नहीं की तो मैं पक्का बताता हूँ आपको याद ही नहीं हो सकती, ठीक है, याद नहीं होंगी, पक्का याद नहीं होंगी, इसलिए आप याद कर लें। और English का सबसे देखो, अब इसके बाद में एक एडिटोरियल, देखो कुछ ही दिनों में मैं स्टार्ट करने वाला हूँ। जैसे the Hindu का एडिटोरियल हम पढ़ते थे पहले, ऐसे ही फिर से मैं एडिटोरियल कराने वाला हूँ। और ये एडिटोरियल जो है बहुत गजब के एडिटोरियल होंगे आपकी English, ठीक है, English यानी कि वोकैब को वोकैब को तो बूस्ट कर देंगे। क्या कर देंगे? बूस्ट कर देंगे। क्लियर? तो जितना आप अच्छा परफॉर्म करोगे, यानी कि डेली के बेसिस पे देखोगे, उसकी जो जितनी भी बुक मैं जो पढ़ा रहा हूँ उनको आप नोट डाउन कर लोगे, याद करोगे, तो आपको मात्र पंद्रह दिन की बात है, पंद्रह दिन में इतनी सारी बुक याद हो जाएगी कि पेपर को तोड़ फोड़ दोगे बड़े आसानी से। ठीक है, तो मिलते हैं नेक्स्ट सेशन में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।